नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Rajasthan LDC high court का पेपर जो आज हुआ है। तीन बजे पेपर छूटा है, मेरे पास अभी पेपर आया है तो मैं आपको बता रही हूँ कि कैसे प्रश्न आए हैं, कहाँ से प्रश्न आए हैं। एलडीसी में तीन सब्जेक्ट के प्रश्न आते हैं, हिंदी, अंग्रेजी और राजस्थान जीके। तो यहाँ पर हम हिंदी और राजस्थान जीके की बात करेंगे, तो वीडियो के एंड तक बने रहें। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताएं और जिनका पेपर था वो ज़रूर बताएं कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न, अशुद्ध अर्थयुक्त शब्द युग्म है। मैं डायरेक्ट आपको आंसर बताती हूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो राइट आंसर हो जाएगा टू, दारू दवा दारू शराब। तो यहाँ पे दवा दारू होता है ना कि दारू दवा होता है। नेक्स्ट है, जिसमें अपमान का भाव हो वह हंसी, तो उसे कहेंगे हम उपहास। क्या कहते हैं? उपहास। असंगत विलोमयुक्त विकल्प है, तो शूरवीर असंगत हो जाएगा। नेक्स्ट है, अमृत का पर्यायवाची नहीं है, तो राइट आंसर थ्री हो जाएगा, व्योम रस अमृत का पर्यायवाची नहीं है। आहुति, आहुत का सही अर्थ है, तो हवन सामग्री और बुलाया। आहुति यानी हम हवन सामग्री और आहुति यानी बुलाया। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में असंगत थे, जितना शीघ्र हो सके अतिशीघ्र, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर असंगत पूछा है तो थर्ड आंसर है जितना शीघ्र हो सके अतिशीघ्र। नेक्स्ट है, पानी में आग लगाना मुहावरे का सही भावार्थ है, तो जहाँ झगड़ा होना असंभव हो वहां पर भी झगड़ा करा देना, यानी कि पानी में आग लगा देना। नेक्स्ट है, किस विकल्प के शब्द क्रमशः कृपा और महल अर्थ के द्योतक है, तो कृपा यानी प्रसाद और महल यानी प्रासाद, तो राइट आंसर हो जाएगा बी। कौन सा शब्द कृश का विलोम है, तो कृश का विलोम होता है स्थूल, यानी तीसरा आंसर यहाँ पे सही होगा। असंगत विलोमता है, तो विख्यात और प्रख्यात विलोम शब्द नहीं है। नेक्स्ट है, क्योंकि दोनों का ही अर्थ तो लगभग सेम होता है, किस विकल्प के सभी शब्दों में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि फोर, उल्लेख और उद्घाटन में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। मान प्रत्यय से निर्मित शब्द नहीं है, तो सम्मान मान से निर्मित नहीं है। अगर आपको किसी प्रश्न में डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपने ये गलत बताया है, उसको सही किया जाएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करें। भाववाच्य का उदाहरण है, तो भाववाचक भाववाच्य का उदाहरण है, दो आंसर रहेगा, डोली एक अमराई में उतारी गई। नेक्स्ट है, स्वार्थ का विलोम शब्द परमार्थ हो जाएगा, यानी कि फोर ऑप्शन। वाक्यांश हेतु उपयुक्त शब्द नहीं है, तो राइट आंसर यहाँ पे टू रहेगा। एक लेखक के सभी ग्रंथों का प्रकाशन एक जिल्द में आत्मकथा, ये यहाँ पर सही नहीं है।
किस अनेकार्थक शब्द के सभी अर्थ सही है? तो पक्ष, पंख, किनारा, यानी फोर ऑप्शन सही हो जाएगा। शुद्ध शब्द है तो शुद्ध शब्द तदुपरांत यहाँ पर शुद्ध है और चरमोत्कर्ष भी शुद्ध है। तो हो सकता है इस प्रश्न में आपको बोनस मिले क्योंकि यहाँ पर दो शब्द शुद्ध है, ए और सॉरी वन और थ्री। द्विज शब्द का अर्थ नहीं है तो द्विज का दुबला नहीं होता है, तो राइट आंसर रहेगा थ्री। नेक्स्ट है, जिनकी आशा ना की गई हो वाक्यांश हेतु सार्थक शब्द, जिनकी आशा ना की गई हो अप्रत्याशित, राइट आंसर रहेगा दो। निशित का विलोम है तो निशित का होता है विहित, राइट आंसर रहेगा ए, यानी क्वेश्चन नंबर बीस का आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाथ का पर्यायवाची शब्द नहीं है तो हाथ का पर्यायवाची दशन नहीं होता है, यानी फोर ऑप्शन सही हो जाएगा। नटों में श्रेष्ठ हेतु उपयुक्त सामासिक पद है तो राइट आंसर रहेगा दो, नटेश्वर। किए हुए उपकार को न मानने वाला के लिए सार्थक शब्द है। न मानने वाला कृतज्ञ होता है और मानने वाला कृतज्ञ होता है, तो राइट आंसर हमारा यहाँ पे दो रहेगा, नहीं मानने वाला। सूर्य का पर्यायवाची है तो मार्तंड सूर्य का पर्यायवाची है। नेक्स्ट है, स्त्री धन उपयोगी की संधि होगी, तो यहाँ पर राइट आंसर एक रहेगा, स्त्री उपयोगी। चतुष्पद और चतुष्पथ का सही अर्थ है तो चतुष्पद यानी चार पेरों पैरों वाला और चतुष्पथ यानी चौराहा, तो राइट आंसर हो जाएगा वन। कम खर्च करने वाले को कहते हैं मितव्ययी कहा जाता है, राइट ऑप्शन फोर। अपनी दशा, बुराई या दोष आदि को देखकर अनुत्साह, रुचि या खिन्नता का सार्थक शब्द होगा। तो यहाँ पर सार्थक शब्द बताना है तो ग्लानि और घृणा दोनों ही यहाँ पर सही लग रहे हैं, लेकिन ज़्यादा सही है ग्लानि। तो हो सकता है आपको इस प्रश्न में भी क्या मिले, बोनस मिले। नेक्स्ट है, प्रत्येक एग्जाम में दो से तीन ऐसे प्रश्न होते हैं जिनमें आपको बोनस मिलता ही मिलता है। निम्नलिखित में अशुद्ध शब्द नहीं है तो अशुद्ध झूठन अशुद्ध शब्द नहीं है। अशुद्ध वाक्य है तो अशुद्ध दो हो जाएगा, गले में पराधीनता की बेड़ियां पड़ी है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा विवरण सही नहीं है? तो अभ्यास में अ उपसर्ग ये सही नहीं है क्योंकि अभ्यास में अभी उपसर्ग होता है, तो यहाँ पर फोर ऑप्शन हमारा सही रहेगा। खरादी का काट काटे ही से करता है लोकोक्ति का निकटतम अर्थ है, तो राइट आंसर एक हो जाएगा, काम करने से ही समाप्त होता है। कौन सा शब्द स्वर संधि का उदाहरण है? तो राइट आंसर रहेगा एक, पवित्र अयादि संधि का उदाहरण है, यानी कि स्वर संधि एक आंसर हो जाएगा। कार प्रत्यय से निर्मित नहीं है तो राइट आंसर है बेकार, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन राइट। कर्मधारय समास का उदाहरण नहीं है तो एक हो जाएगा सरासर।
मितभाषी शब्द किस वाक्यांश के लिए उपयुक्त है? जो कम बोलता है उसे मितभाषी कहा जाता है। निम्नलिखित में पुष्प का पर्याय नहीं है तो किसलय पुष्प का पर्यायवाची नहीं है। हाथ कंगन को आरसी क्या लोकोक्ति का निकटतम अभिप्राय है? तो फोर ऑप्शन हो जाएगा, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। जिसका अनुभव किया गया हो वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द, तो राइट आंसर थ्री रहेगा अनुभूत। अक्ष शब्द का अर्थ नहीं है तो राइट है फोर चावल यहाँ पर सही नहीं है क्योंकि अक्षत अगर होता तो चावल आंसर होता, तो राइट आंसर है फोर। अशुद्ध शब्द है वैतनिक, वैतनिक में बड़ा ए आता ये वाला सही हो जाता वैतनिक, तो यहाँ पर दो ऑप्शन हमारा सही रहेगा। व्याकरणिक दृष्टि से कौन सा वाक्य शुद्ध नहीं है? तो गीता का उपदेश सबके लिए हितकर है। 42 का यहाँ पर हमें देखना है कि जो फोर ऑप्शन है वो सही हो जाएगा कि गीता का उपदेश सबके लिए हितकर है, यहाँ पर शुद्ध नहीं है। 43 अतिउक्ति की संधि है, तो राइट है दो अत्युक्ति। नेक्स्ट है देवी या आंतरिक शक्ति के कारण विद्वान होने के अर्थ में प्रयुक्त मुहावरे जीभ पर रिक्त स्थान है तो उपयुक्त शब्द है, तो सरस्वती हो जाएगा राइट आंसर थ्री। बहुव्रीहि समास का उदाहरण है पद्मनाभ, बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। सुउपसर्ग का उदाहरण नहीं है तो सौजन्य, यानी कि तीसरा ऑप्शन सही रहेगा। किस विकल्प में सभी शब्द पुत्र के पर्याय है? तो तनय और नंदन पुत्र के पर्याय है। अशुद्ध वाक्य नहीं है तो अशुद्ध यहाँ पर देखना है क्वेश्चन नंबर 48, तो डी हो जाएगा, उसके मन की था का पता ही नहीं चलता। 49 यण स्वर संधि से निर्मित शब्द नहीं है, तो स्वाधीन यहाँ पर यण संधि का नहीं है, स्वर संधि का उदाहरण है, तो राइट आंसर है एक। हमारी बिल्ली हमी से म्याऊं लोकोक्ति का उपयुक्त भावार्थ है, तो क्वेश्चन नंबर 50 में आंसर रहेगा डी, सहायता करने वाले को ही डरना, डराना धमकाना। तो यहाँ पर हमने हिंदी के 50 प्रश्न देखे। अब हम देखेंगे राजस्थान जीके के 50 प्रश्न। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस की कर दीजिए, अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करें और कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपके कितने सही हो रहे हैं जिनका पेपर हुआ है, और जिनका पेपर नहीं हुआ है वो भी बताएं कि आपको इनमें से कितने प्रश्न याद थे। तो यहाँ पर हमारा 101 प्रश्न है, बीच में 51 से लेकर 100 तक इंग्लिश के प्रश्न हैं। राजस्थान के अधिकतर भागों में मांगलिक अवसरों पर विशेषकर गणगौर पर्व पर महिलाओं द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, तो कौन सा नृत्य है? घूमर नृत्य। राइट आंसर हमारा हो जाता घूमर नृत्य। राजस्थान के मंगला क्षेत्र से कौन सा खनिज प्राप्त होता है? तो राइट आंसर रहेगा तीन, यानी कि तेल। निम्न में से राजस्थान में भारत सरकार द्वारा स्थापित औद्योगिक उपक्रम व उसके स्थान का सही मिलान करना है। मिलान नहीं है पूछा है, करना नहीं है, नहीं है पूछा है, तो राइट आंसर हो जाएगा हिंदुस्तान मशीन टूल्स अजमेर, यानी कि एक ऑप्शन यहाँ पर सही रहेगा।
कालीबंगा सभ्यता की खोज द्वारा की गई है। क्वेश्चन नंबर 104 का राइट आंसर रहेगा अमलानंद घोष। दृष्टिबाधित व्यक्तियों के लिए भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा कौन सा ऐप जारी किया गया? तो राइट आंसर यहाँ पे 105 में रहेगा बी, यानी कि दो नंबर मनी ऐप। वर्तमान में राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष कौन है? कार्यकारी अध्यक्ष कौन है? 106 का यहाँ पे राइट आंसर रहेगा बी, न्यायमूर्ति श्री यू यू ललित। 107, निम्न में से कौन अमेरिका की प्रथम महिला उपराष्ट्रपति है? अमेरिका की प्रथम महिला उपराष्ट्रपति पूछा गया है, तो राइट आंसर रहेगा तीन, कमला हैरिस। इस दिन भोजन में खीर और मालपुआ बनाए जाते हैं, ब्राह्मणों को भोजन कराते हैं, लोग अपने परिवारजनों के साथ उद्यान अथवा अन्य रमणीय स्थलों पर जाकर आनंद मनाते हैं। तो क्या है ये? हरियाली अमावस्या, जो कि रक्षाबंधन से पहले आती है। निम्न में से कौन सी एक गोवंश की नस्ल नहीं है? तो राइट आंसर रहेगा चार, मुर्रा। मुर्रा भैंस की नस्ल है। राजस्थान में सर्वप्रथम कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया? तो राइट आंसर रहेगा बीकानेर। जीएसटी का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो जीएसटी का ब्रांड एम्बेसडर अमिताभ बच्चन को बनाया गया है, तो राइट आंसर रहेगा फोर। नेक्स्ट है, विश्व के किस टेनिस खिलाड़ी ने सर्वाधिक एकल ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताएं जीती है? तो क्वेश्चन नंबर 112 का आंसर रहेगा डी, यानी कि फोर, रोजर फेडरर। 113, श्री मल्लीनाथ पशु मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो राइट आंसर है दो, तिलवाड़ा बाड़मेर। भारत में होकर कौन सी रेखा गुजरती है? तो कर्क रेखा गुजरती है। कितने राज्यों से? आठ राज्यों से। निम्न में से कौन सा युग्म गलत है? तो राइट आंसर रहेगा फोर, मेवाती उदयपुर। उदयपुर मेवाती में नहीं आता है, मेवाती में कौन आता है? अलवर भरतपुर। ऊंट की खाल पर स्वर्णिम नक्काशी का कार्य किस नाम से जाना गया है या किया जाता है? तो राइट आंसर रहेगा तीन, उस्ता कला। सुर साम्राज्ञी लता मंगेशकर को किस वर्ष में भारत रत्न से सम्मानित किया गया? तो 2001 में किया गया था। राजस्थान का राज्य पुष्प क्या है? तो राइट आंसर तीन, रोहिड़ा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा सूर्य अध्ययन हेतु प्रस्तावित मिशन का क्या नाम है? तो 119 का राइट आंसर रहेगा आदित्य एल वन, यानी कि एक आंसर हो जाएगा। आना सागर झील के विषय में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो फोर ऑप्शन रहेगा कि पृथ्वीराज चौहान के दादा अर्णोराज ने इसका निर्माण करवाया था।
वर्ष 2019 में भारतीय वायुसेना ने किस स्थान पर हवाई हमला किया था? तो राइट आंसर है वन, बालाकोट। जावर की खान उदयपुर किस खनिज के लिए विख्यात है? तो राइट आंसर है दो, सीसा जस्ता। देखा जाए तो पेपर सिंपल ही है, जिन्होंने अच्छे से पढ़ाई करी है। निम्न में से किस खिलाड़ी को ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2022 से बाहर कर दिया गया है? तो राइट आंसर 123 का हो जाएगा एक, नोवाक जोकोविच। क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न में से देश का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो राजस्थान है। राजस्थान से पहले मध्य प्रदेश था, लेकिन अब क्या है? राजस्थान है। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क राजस्थान के किस जिले में स्थापित किया गया है? तो राइट आंसर रहेगा दो, जोधपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से रचना रचयिता का कौन सा युग्म गलत है? तो फोर हो जाएगा चेतावनी रा चुंगटिया सीताराम लालराम। भारत के प्रथम रक्षा प्रमुख जनरल बिपिन रावत को मरणोपरांत निम्न में से किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो 127 का राइट आंसर रहेगा तीन, पद्म विभूषण। राजस्थान इस धातु का प्रमुख उत्पादक राज्य है तथा इसे वुल्फराम भी कहते हैं। तो राइट आंसर रहेगा डी, टंगस्टन। कोरोना संक्रमण की जांच के संदर्भ में R T P C R से तात्पर्य है। तो एक सौ उनतीस का राइट आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा, reverse transcription polymerase chain reaction. तीसरा यहाँ पे राइट हो जाएगा। निम्न में से राजस्थान का राज्य पक्षी, एक आंसर गोडावन। इंदिरा गांधी नहर, जिसे राजस्थान नहर भी कहते हैं, किस नदी से पानी मिलता है? तो राइट आंसर है फोर, सतलज नदी। गौरी देवी राजस्थान की किस गायन शैली से जुड़ी है? तो राइट है एक, मांड। वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष हैं तो श्री नरेंद्र मोदी, जो भी वर्तमान प्रधानमंत्री रहता है वो ही नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो तीन, जोधपुर में। राजस्थान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? कर्नल जेम्स टॉड। दो आंसर यहाँ पे सही रहेगा। वर्तमान में भारत के उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधिपति कौन है? तो तीन हो जाएगा न्यायमूर्ति श्री एन वी रमना। राजस्थान के किस शासक ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? तो एक हो जाएगा Maharaja Ganga Singh. Mukundra hills national park निम्न में से किस जिले की सीमा में आता है? तो तीन हो जाएगा कोटा। उच्चतम न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश सहित मुख्य न्यायाधीशों के अधिकतम स्वीकृत पद है। तो न्यायाधीश तैंतीस होते हैं, लेकिन मुख्य न्यायाधीश सहित चौंतीस, यानी राइट आंसर हो जाएगा हमारा एक।
निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो राइट आंसर एक, तेजाजी मेला बीकानेर में नहीं लगता है। भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा एक, कंचनजंगा। क्वेश्चन नंबर 141 का राइट आंसर रहेगा ए। जिसने भी के टू किया है उसका गलत हो जाएगा क्योंकि ये पीओके के अधीन आता है। बूंदी जिले में स्थित पहाड़ियों को कहते हैं, तो फोर आंसर रहेगा आडा वाला पर्वत। भारतीय मुख्य भूमि में सबसे लंबी तटरेखा निम्न में से किस राज्य की है? तो चार, गुजरात की। राजस्थान के गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? तो गोकुल भाई भट्ट को जाना जाता है। राजस्थान एकीकरण के समय कौन सा प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश था? तो राइट आंसर रहेगा अजमेर। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? तो राइट है फोर, गयासुद्दीन खिलजी के द्वारा। निम्न में से पेगासस क्या है? पेगासस क्या है? क्वेश्चन नंबर 147 का राइट आंसर रहेगा बी, जासूसी सॉफ्टवेयर। पेगासस एक जासूसी सॉफ्टवेयर है। हाल ही में प्रधानमंत्री द्वारा निम्न में से किस मूर्ति का अनावरण केदारनाथ में किया गया? तो राइट आंसर है थ्री, आदि शंकराचार्य। निम्न में से कौन वर्ष 2021 में मिस यूनिवर्स चुनी गई? तो राइट आंसर है दो, हरनाज संधू। नेक्स्ट और अंतिम प्रश्न है कि मीराबाई चानू ने निम्न में से किस खेल में टोक्यो ओलंपिक में रजत रजत पदक जीता है? तो राइट आंसर रहेगा दो, भारोत्तोलन। तो यहाँ पर हमने 100 प्रश्न देखे हैं, 50 प्रश्न हमने यहाँ पर छोड़े हैं इंग्लिश के। आपको वीडियो कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में बताएं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।